TV9 Bharatvarsh Satta Sammelan के मंच पर अब वो हस्ती आ रही है जिसका सिर्फ यहां मौजूद मेहमान ही नहीं, TV9 Bharatvarsh के करोड़ों दर्शक सुबह से इंतजार कर रहे हैं।
एक ऐसे राजनेता जिनके पास हर सवाल का जवाब है, जो सत्ता पक्ष को सड़क से संसद तक अपने ही अंदाज में ललकारते हैं। कौन है वो? कोई अंदाजा लगाएगा? चलिए इस स्क्रीन पर उनका एक छोटा सा परिचय देख लेते हैं।
गुनाहगार मैं हूं क्योंकि मैं तुम्हारी बात करता हूं, मैं तुम्हारे हक के लिए लड़ता हूं।
कॉलेज के दिनों में क्रिकेट के तेज गेंदबाज रहे असदुद्दीन ओवैसी राजनीति के पिच पर भी बयानों के बाउंसर के लिए मशहूर हैं।
खुदा के लिए अपने मजहब को बचा लो हिंदुत्व के लोगों से।
असद।
और जोरदार तालियों से स्वागत करिए देश के लोकसभा सांसद, बेजोड़ वक्ता, एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी का, जिनसे सवाल जवाब के लिए मैं मंच पर बुलाना चाहूंगा मेरे सहयोगी कार्तिकेय शर्मा को। तालियां रुकनी नहीं चाहिए, एक बार जोरदार तालियों से स्वागत हो एआईएमआईएम चीफ और सांसद असदुद्दीन ओवैसी जी का।
कैसे हैं आप? आपने देखा प्रोग्राम का नाम ऑल इंडिया भाईजान, पसंद आया आपको?
नहीं, आप लोग बदनाम करने पे तुले हुए हैं तो कुछ नहीं कर सकता।
नहीं, मैंने तो बड़े प्यार से भाईजान बोला।
नहीं, हम ही भाईजान बना के बाकी सब क्या है नहीं मालूम।
चलिए, मुझे तो लगता था भाईजान प्यार से बोला जाता है। ओवैसी साहब, एक चीज़ बताइए, आपने 2008 से अब तक 11 राज्यों में अपनी पार्टी पहुंचा दी, दिल्ली पर नज़र है?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, दिल्ली पर नज़र नहीं है मेरा। देखिए, कोई पॉलिटिकल पार्टी का एक नेचुरल एक्सपेंशन का प्लान होता है, तो हमारी पार्टी की भी हम कोशिश कर रहे हैं कि और इससे भारत की लोकतंत्र मजबूत होगा, डेमोक्रेसी मजबूत होगी, तो वही उसमें काम कर रहे हैं। और ईमानदारी की बात तो यह है कि हमारे बुज़ुर्गों की मेहनत का फ़ायदा मैं उठा रहा हूँ। उन्होंने इतनी पार्टी को मजबूत किया उस वक्त आंध्र प्रदेश में कि मैं अब उसको आगे लेके जा सकता हूँ, तो क्रेडिट उनको जाता है।
पर कुछ लोगों को दर्द भी है इस बात का कि आप मजबूत हो रहे हैं, वो कमज़ोर हो रहे हैं, जहाँ पहुँचते हैं वो सत्ता से दूर हो जाते हैं।
तो कंपटीशन है तो कंपटीशन में सबको मेहनत करना पड़ेगा। तो कभी मैं कभी मैं नहीं जीतता हूँ, कोई दूसरा जीतता है, तो इसमें तो कोई किसी कोई ताजुब की बात नहीं होनी चाहिए। उसमें तो सबको मेहनत करना है, काम करना है, आवाम का दिल जीतना है।
आपकी फैन फॉलोइंग तो बहुत है, चाहे यहाँ हो, हैदराबाद में हो, कश्मीर में हो, दिल्ली में हो, इसका सीक्रेट क्या है?
सब इसमें देखिए, ये बात सच नहीं है, क्योंकि अगर इतना फॉलोइंग होती तो मैं कई चुनाव जीत जाता। तो लोग सुनते हैं, मगर अभी बहुत मेहनत करना है, बहुत कामयाबी हासिल करना है, बहुत से मंजिलों को पाना है। तो अभी लड़ाई जारी रहेगी, जद्दोजहद चलती रहेगी, तो इस पर मैं खुश नहीं हो सकता हूँ, मगर बहुत आगे जाना है, कोशिश करते रहेंगे।
नहीं, कुछ लोग कहते हैं कि ओवैसी साहब की डबल पावर है, अगर जितवा ना सकें तो हरवा ज़रूर देंगे।
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, कांशीराम साहब ने अच्छा कहा था कि इलेक्शन आप लड़िए, पहले हारिए, हरवाइए, फिर जीतिए। तो इलेक्शन लड़ना है तो अपनी आप जब तक आप इलेक्शन नहीं लड़ेंगे तो आप अपनी ताकत कैसे दिखाएंगे, आप अपनी पार्टी की स्ट्रेंथ कैसे दिखाएंगे। तो इसीलिए हम इलेक्शन लड़ते हैं और बहुत सी बार कामयाबी नहीं मिलती, मगर हम लड़ते हैं इलेक्शन ताकि हम हमारे हमारी सफ़र को हम जारी रख सकें और आज नहीं तो कल मिलेगी कामयाबी।
एक चीज़ बताइए कि अखिलेश, ममता और कांग्रेस के कई नेता आपको सोशल मीडिया स्टार बोलते हैं, हैदराबाद में रॉक स्टार, ये लोग कहते हैं आप सोशल मीडिया स्टार, सही बात है?
हम्म। नहीं, चलिए, कुछ तो मान तो लिए हैं, इनका बड़ापन है कि मुझे कुछ मान लिए लोग कि मैं कुछ हूँ। <laughs>
अच्छा, ये पूरा किसान आंदोलन चला, ओवैसी साहब आप नजर नहीं आए।
नहीं, किसान आंदोलन में तो आ, ये तो ए पॉलिटिकल आंदोलन है और हम सब लोग उसकी तायीद कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं उनको। तो उसमें जाकर खामखा हम लोग माहौल को क्यों ख़राब करें। वो लोग कर रहे हैं, हाँ, उनके डिमांड जो है वो जस्टिफाइबल डिमांड्स हैं और सरकार को उसको मानना चाहिए, कबूल करना चाहिए, और ये हम बोले हैं और फिर से बोल रहे हैं।
ओवैसी साहब, आपको एक मैं मसले पे लाता हूँ, मैंने आपकी पूरी स्पीच सुनी संसद में, आपने लंबा भाषण दिया था, आप काफ़ी नाराज़ थे, गुस्से में भी थे जब आपने भाषण दिया। आपको इतना गुस्सा क्यों आ रहा था सदन में?
नहीं, कहाँ गुस्सा था वो? गुस्सा तो नहीं था।
नाराज थे आप?
नहीं नहीं, अब यही बात नरेंद्र मोदी के बारे में क्यों नहीं बोलते? डेढ़ घंटे का भाषण दिए,
नहीं, वो बात अलग है भाई, आप नाराज थे, आपने
मैं तो सिर्फ मैं तो सिर्फ आठ मिनट बोला तो उसमें गुस्सा कहाँ नजर आएगा आठ मिनट में?
आपने बानवे की बात को प्राण प्रतिष्ठा से जोड़ दिया, राम मंदिर वाले।
हाँ बिल्कुल, ये फैक्ट है। देखिए, 22 जनवरी की बुनियाद तो आ, 1949 में डाली गई थी, जब जीबी पंत ने आ, मस्जिद के अंदर मूर्तियां रखने की इजाज़त दी। 22 जनवरी की बुनियाद तो 6 दिसंबर को डाली गई। तो ये बिल्कुल सच है। और अगर 6 दिसंबर नहीं होता, बाईस तेईस दिसंबर की रात में 49 में मस्जिद में मूर्तियां नहीं रखी जाती, तो 22 जनवरी मुमकिन था क्या, बताइए आप?
लेकिन ओवैसी साहब, ये जो मंदिर बना है वो तो कोर्ट के आदेश से बना है, और उसका दूसरा पहलू भी है, मस्जिद की जगह भी है।
हाँ हाँ बिल्कुल। नहीं नहीं, कोर्ट को इसी नहीं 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 कोर्ट इसीलिए तो इसीलिए तो हमने डिसएग्री किया था सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि हम आस्था की बुनियाद पर ये फैसला दे रहे हैं और वही सबसे बड़ा आज प्रॉब्लम बन चुका है और कल भी बनेगा, क्योंकि अगर आप आस्था को फैक्टर बनाएंगे तो फिर एविडेंस का क्या होगा?
क्यों?
अगर कोर्ट आस्था के फैसले करेगा तो फिर आपकी आस्था मेरी आस्था से बढ़ के कैसे होगी, बताइए आप? वो तो वो तो गलत है वो। इसीलिए हम यकीनन सुप्रीम कोर्ट एपेक्स कोर्ट है, आखिरी कोर्ट है, और जस्टिस जे एस वर्मा ने कहा था, सही कहा था कि Supreme Court is supreme but not infallible. तो वो फैसला बिल्कुल जो फैसला आया था वो आस्था की बुनियाद पर था, और जिस बात का मुझे खदशा था, डर था कि ऐसे कई इश्यूज ओपन हो जाएंगे, अब इश्यूज ओपन हो गए।
आपका ऑब्जेक्शन किस चीज़ पे है ओवैसी साहब? आपका ऑब्जेक्शन राम मंदिर पे है या उससे जुड़ी आस्था से है?
नहीं, मेरा मेरा ऑब्जेक्शन इस बात पर है कि 6 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट को वादा कर कर वहाँ पर आडवाणी और जितने बीजेपी आरएसएस के नेता थे, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को वादा किया था कि हम मस्जिद को हाथ नहीं लगाएंगे, और मस्जिद को उन्होंने शहीद कर दिया, डिमोलिश कर दिया। और तरफ़ तमाशा यह है कि किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ उसमें, किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ। अगर जीबी पंत उस वक्त उन मूर्तियों को हटा देते और बोलते कि नहीं ये गलत हुआ है, 145 सीआरपीसी इस्तेमाल कर लेते तो ये इशू नहीं बनता। आप बगैर मुस्लिम पक्ष को सुने 86 में ताले खोल दिए आप, तो ये तो एक नाइंसाफ़ी की एक पूरी लिस्ट है। तो यही हम बता रहे हैं, क्यों किसी मंदिर के ऊपर हमारे को गुस्सा होगा? भाई ये ये मुल्क, जैसा अभी आपने कहा, ये मुल्क की खूबसूरती, इसकी डाइवर्सिटी है, इसका प्लुरलिज्म है, इस देश का कोई मज़हब कभी था नहीं ना कभी रहेगा। ये देश तो उन लोगों को भी मानता है जो किसी भगवान या अल्लाह को नहीं मानते। तो इस देश को अगर आप एक समुदाय रिलीजन से जोड़ देंगे तो ये तो संविधान के खिलाफ है।
लेकिन असदुद्दीन जी, अगर आप ये बात कह रहे हैं कि एक धर्म दूसरे धर्म से बड़ा नहीं होता, लेकिन आप सांसद हैं, आपने संसद में जब भाषण दिया तो आपने कहा आप राम के सम्मान करते हैं, और दूसरी तरफ आपने बाबरी मस्जिद जिंदाबाद बोला।
हाँ, बुरी बात क्या है उसमें? मैंने कहा कि मैं नाथूराम के खिलाफ हूँ, आप खिलाफ है ही नहीं नाथूराम के, सबको होना चाहिए नाथूराम के खिलाफ। और बाबरी मस्जिद जिंदाबाद बोलना गलत बात क्या है? बाबरी मस्जिद को तो मंदिर तोड़कर नहीं बनाया गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वहां पर मंदिर तोड़कर नहीं बनाया गया। तो ये आर्ग्यूमेंट जो बीजेपी झूठ फैला रही थी कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाया गया, वो तो सुप्रीम कोर्ट नकार दिया। अच्छा, आप बताइए बीजेपी को राम मंदिर कब याद आया?
नहीं, मैं बीजेपी का प्रवक्ता नहीं हूं।
नहीं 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 बता रहा हूं आपको, पालनपुर का रेजोल्यूशन 1989 में पास किया, उससे पहले तो नहीं हुआ। आरएसएस बनी उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में, जब उन्होंने बात नहीं की। विश्व हिंदू परिषद बना 1960 में, वो नहीं बात किए।
महात्मा गांधी से लेकर सरदार पटेल से लेकर के मुंशी से लेकर बाल गंगाधर तिलक से लेकर मालविया साहब से लेकर किसी ने बात नहीं की वहां पर। आप 89 में पालमपुर रेजोल्यूशन पास करके आपने कहा कि मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई गई, वो तो डिस्प्रूव हो गया।
लेकिन राम मंदिर का आंदोलन तो बीजेपी से पुराना है, वो तो सबको पता है। आप हेमंत जी की किताब भी पढ़ लीजिए, ढाई ढाई सौ साल पुराना है।
कहाँ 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 है? अरे अठारह सौ, देखिए लीगल फाइट चल रहा था अठारह सौ, eighteen seventy five, eighty में। मस्जिद के सामने चबूतरा था, मस्जिद पे झगड़ा नहीं था, वो चबूतरे पे झगड़ा था। वही तो हम बता रहे हैं आपको।
लेकिन वो आस्था की भी तो बात है ओवैसी साहब।
अरे चबूतरा बाहर है भाई, मस्जिद में अंदर तो नहीं था। आपने चबूतरे को छोड़कर मस्जिद के अंदर मूर्तियां रख दी और उसके बाद लॉक डाल दिए। अच्छा, आपको मालूम कि जो कलेक्टर साहब ने ये मूर्तियां रखकर मस्जिद को बंद किया, वो बाद में नायर साहब जनसंघ के एमपी बन गए वहां से।
नहीं वो ठीक है, लेकिन आपको नहीं लगता कि अगर इन तीनों तीन चीज़ों पे समन्वय हो जाता, जैसा कि बोला जा रहा था अस्सी के दशक में कि वापस कर दिया जाए काशी, मथुरा, अयोध्या, तो बड़े मसले हल हो जाएंगे।
नहीं नहीं, आप सब चीज ले लीजिए ना, वो दो क्यों लेते आप? सब ले लीजिए, कुछ बाकी मत रखिए आप। भाई कोई रूल ऑफ लॉ रहेगा नहीं रहेगा बताइए आप। अब आप कहेंगे कि भाई वो आस्था की बुनियाद पर हम दे दिए, यहां पर क्या वो भी आस्था बोल देंगे आप, वहां पर भी आस्था बोल देंगे, तो फिर संविधान किस लिए है, फिर कोर्ट किस लिए है, एविडेंस किस लिए है? सब दे दीजिए फिर आप, खत्म कर दीजिए। दो पे क्यों रुकते आप, सब ले लीजिए।
अच्छा चलिए, आपने संसद में एक मौलाना आमिर अली और बाबा रामचरण दास की बात की थी, आपने कहानी सुनाई थी। मैं चाहूँगा कि यहाँ जो हमारे गेस्ट बैठे हैं आप वो कहानी यहाँ एक बार सुनाएं, दोहराएं।
नहीं नहीं, देखिए, मौलाना अमीर अली और बाबा आ, बाबा रामचंद्र तो हनुमानगढ़ी के बाबा थे।
रामचरण दास,
इन दोनों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। इन दोनों ने मिलकर, एक मौलाना है, एक हनुमानगढ़ी के पुजारी हैं, इन दोनों ने मिलकर ये ये खूबसूरती है इस देश की। और फिर उसमें मैंने अपने स्पीच में उनका भी जिक्र किया था कि अच्छन खान और शंभू प्रसाद बाबा, एक को जला, मुसलमान की लाश को अंग्रेजों ने जला दिया और शंभू प्रसाद साहब की लाश को दफना दिया, और किसी ने जाकर बोला कि हम नहीं चाहिए, हम नहीं लेंगे।
आप वैसे हिंदुस्तान चाहते हैं, आप वैसे हिंदुस्तान चाहते हैं,
हाँ भाई, ये मोहब्बत के मज़ाहिरे थे इस देश के लिए। और अंग्रेज़ों ने जो नफ़रत बीच के बीज बोए मुसलमानों में और मेजॉरिटी कम्युनिटी में, जब तो जब लड़ रहे अंग्रेज़ों से लड़ाई तो मुसलमान और हिंदू सब मिलकर, सिखों ने मिलकर लड़ी थी, ईसाइयों ने मिलकर लड़ी थी, तभी तो मुल्क को आज़ादी मिली।
लेकिन इस कहानी का एक दूसरा पहलू भी है।
हम्म
अमृतलाल नागर की जो किताब है उसमें उसका जिक्र है, और उस किताब यानी गदर के फूल में लिखा है कि ये दोनों चाहते थे और उन्होंने मौलाना साहब ने कोशिश भी की थी कि ये जो ये जो विवादित ढांचा है ये हिंदुओं को दे दिया जाए।
अब ये, अब ये, अब ये देखिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में बहुत से कहानियां लिखी जाती हैं। हिस्टोरियन जो होते हैं ना, हिस्ट नहीं ठीक ठीक है, नहीं नहीं ठीक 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 है, वो जो हिस्टोरी हिस्ट्री की किताबें हैं, मैं डिसएग्री करता हूँ, मगर ठीक है उनका ओपिनियन होगा, चलिए मान लिया आपकी बात सच है, मगर वो मोहब्बत के मुजाहरे तो कर दीजिए कि एक ही पेड़ के ऊपर दोनों की लाशों को लटका दिया गया था।
अमृतलाल नागर की किताब है, अब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से कहाँ ये? चलिए,
वो मोहब्बत के मुजाहरे तो करिए ना, वो मौका तो दीजिए।
तो अगर मौलाना साहब आज होते तो वे मानते कि जो ज्ञानवापी है मथुरा दे दी जाए, क्योंकि तब भी कोशिश कर रहे थे।
अब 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 आप देखिए, ज्ञानवापी की आप बात कर रहे हैं, यहां पर अदर साइड ये कहती है कि हमारा पोजीशन हमसे छीन लिया गया 93 में, राइट, और हमारे पास 1530 के कागजात हैं। बाबरी मस्जिद में मेरे पास, मैं 500 साल से नमाज पढ़ रहा हूं, मेरा भी पोजीशन आपने छीन लिया मुझसे। यहां पर आपको इजाजत मिल जाती है और मुझे वहां पर नहीं मिलती। अब आपको मालूम कि मथुरा की आप बात कर रहे हैं, जो एग्रीमेंट 1960s में मुसलमान और हिंदू पक्ष में, उस पर सिग्नेटरी कौन था हिंदू तरफ से? मालविया साहब थे, मदन मोहन मालविया।
लेकिन लेकिन बात तो आस्था की है।
अब नहीं नहीं, इनसे बड़ा कोई हिंदू हो सकता मदन मोहन मालविया से? कि नरेंद्र मोदी नरेंद्र मदन मोहन मालविया से बड़े हिंदू हैं। एग्रीमेंट साइन होकर मुसलमानों ने आठ एकड़ जमीन दी, आठ एकड़ जमीन दी। अब आप उसको, आप 2023 में आप खोल रहे हैं उसको।
लेकिन ओवैसी साहब अगर आस्था के मामले मेरे ख्याल से मथुरा, काशी और अयोध्या एकदम अलग हैं बाकी मंदिरों से।
नहीं, देश दे, दे, नहीं नहीं नहीं, देश आस्था पे नहीं चल सकता ना। कल अगर मैं पावर में आ जाऊंगा गलती से, मैं गलती से पावर में आ गया, क्या?
नहीं, अभी भी पावरफुल हैं आप, नहीं अभी भी पावरफुल हैं आप।
नहीं नहीं सुनिए सुनिए आप, नहीं नहीं सुनिए, अगर अगर गलती से मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया और मेरे पास भी 300 एमपी आ गए गलती से, मैं ख्वाब में भी नहीं सोचता हूं मगर कह रहा हूं, मैं कहूंगा मेरी आस्था, क्या करेंगे आप? यही तो हम कह रहे हैं ना कि देखिए आस्था पे नहीं चल सकेगा।
ये तो हाइपोथेटिकल सवाल है, तो अदालत ने किया है।
अरे अदा, नहीं, अदालत अदालत के पास तो ही लोग तो गए। आप जब 91 का प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना दिए, फिर आप ये क्यों कर रहे हैं? जब आपने कह दिया कि 15 अगस्त 1947 को बाबरी मस्जिद को छोड़कर जो भी रिलीजियस प्लेस होगा उसके कैरेक्टर में, नेचर में तब्दीली नहीं आएगी, तो फिर ये सब क्यों हो रहा है फिर ये?
यानी आप ये कह रहे हैं कि मुस्लिम पक्ष को ठीक से सुना नहीं जा रहा।
जी
आप कह रहे हैं कि मुस्लिम पक्ष को ठीक से सुना नहीं जा रहा।
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अब कानून बना दिए तो कानून को फॉलो करिए। जब सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद राम मंदिर डिस्प्यूट में कह दिया कि places of worship act 91 basic structure से उसका ताल्लुक है और नॉन रेट्रोगेशन का वर्ड इस्तेमाल किया, तो उसको फॉलो करिए ना।
पर ज्ञानवापी पे तो अदालत का कहना है कि उसके दायरे पे नहीं आता है, कानून के दायरे में नहीं आता है।
किसके कैसे नहीं आता है? कैसे नहीं आता?
भाई वो तो अदालतें कह रही हैं।
हमने जब पार्लियामेंट में ये कानून पास कर दिया, सिर्फ इस जगह को छोड़कर, मैं तो वो भी गलत था, इस जगह को छोड़कर सब डिस्टर्ब नहीं करेंगे तो क्या मतलब है फिर उसका?
आप तो लॉयर हैं, आपने अब आप तो लॉयर हैं, लेकिन मुझे एक चीज बताइए, जब आपको अदालत की बात पे ही विश्वास नहीं तो मामला कैसे सुलझेगा?
बिल्कुल मैं कह रहा हूं ना, नहीं अदालत की बात देखिए, अदालत के फैसले को मानते हैं और डिसएग्री भी करते हैं, वही तो खूबसूरती है जमहूरियत की। जरूरी नहीं है ना, मैं मैं किसी की तौहीन नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि रेस्पेक्टफुली मैं इस जजमेंट को नहीं मानता हूं, इसमें कोई गलत बात नहीं है।
एक चीज बताइए, ये आप, आप आपको लग रहा है कि मुस्लिम पक्ष को या तो सलाह ठीक से नहीं मिल रही या अदालतें उनकी बात नहीं सुन रही, आप इतने बड़े बैरिस्टर लॉयर हैं, आप उनको क्यों नहीं सलाह देते?
अरे भाई, मुझसे बेहतरीन वकील वहां पर आर्ग्यू कर रहे हैं। अगर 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 प्ले, अगर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 91 को सुप्रीम कोर्ट कोर्ट्स नहीं मानेंगे तो फिर कानून का फायदा क्या है?
पर सब हार रहे हैं, आपकी बात माने तो।
फिर पार्लियामेंट तो कानून बनाएगा ना, कोर्ट तो नहीं बनाएगा। जब पार्लियामेंट ने कानून बना दिया और और सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर बाबरी मस्जिद केस में कह दिया कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का ताल्लुक भारत के बेसिक स्ट्रक्चर से है, लफ्ज नॉन रिट्रोग्रेशन उन्होंने इस्तेमाल किया, तो फिर कोर्ट्स को तो लोअर कोर्ट्स को फॉलो करनी चाहिए।
ओवैसी जी, लोग ये भी कहते हैं कि आप मामले को सुलझाते नहीं, कई बार भड़का देते हैं। जब ज्ञानवापी का मामला चल रहा था तो आपने वो 6 दिसंबर टाइप बात कह दी,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है वो। क्यों, क्या 6 दिसंबर, नहीं नहीं, आ, क्या आपकी नजर में 6 दिसंबर अच्छा दिन था?
ये भड़काने नहीं हुआ ओवैसी जी? नहीं नहीं, आपने बोला 6 दिसंबर।
नहीं नहीं, आपकी नहीं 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 नहीं, आपकी नजर में या देश की नजर में 6 दिसंबर अच्छा दिन था क्या?
पुराने घाव को करना अच्छी बात है, पुराने घाव को,
भाई सुप, सुप्रीम कोर्ट को वादा सुप्री, सुप्रीम कोर्ट को वादा करके आपने तोड़ दिया, नहीं हाथ लगाएंगे। अच्छा, हैरत की बात तो ये कि
पर घावों को हरा करना अच्छी बात है,
देखिए, जख्म जो दिया गया था उस जख्म को याद रखिए, दोबारा जख्म नहीं लगना चाहिए। आप हिस्ट्री से सीखते हैं, हिस्ट्री को रिपीट नहीं होने देते आप।
पर ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं उसके बाद। आप बताइए, एक कोई एक ऐसी मस्जिद है जहां मॉब घुस के जिसने तोड़ दिया, मॉब ने तोड़ दिया?
तो आप इंतजार करेंगे तोड़ने के लिए?
नहीं, मैं इंतजार नहीं कर रहा, आपने बोला और हो ना जाए, मुझे तो विश्वास है यहाँ के लोगों में।
हाँ, यहां से या, या सुनिए, या देखिए, मस्जिद को कैसे तोड़ा गया? सुप्रीम कोर्ट को बोलकर नहीं तोड़ेंगे, तोड़ दिए। आपको मालूम दिल्ली में 600 साल पुरानी मस्जिद को बगैर लीगल प्रोसीडिंग्स फॉलो करे आपने तोड़ दिया दिल्ली में। और
देखिए, वो सरकारी, वो सरकारी था, आप बात कर रहे हैं अनकंट्रोल्ड क्राउड और लोगों की दोनों अलग चीजें हैं।
नहीं नहीं नहीं, सुनिए, देखिए, अब अब नहीं नहीं, अब तो अब तो आपको मॉब की जरूरत भी नहीं है, गवर्नमेंट खुद तोड़ रही है।
वो एक सरकारी था, वो एक सरकारी था, ये आरोप है,
नहीं नहीं, अरे भाई, छह, मैं आपको एक एक सुनिए एक बात, कोई एक्ट नहीं है, कोई एक्ट नहीं।
एक आरोप है, एक एनडीएमसी का एक्ट है अस, असद जी, और एक अनकंट्रोल्ड मॉब था।
देखिए, कोई को, अनकंट्रोल अनकंट्रोल मॉब वहां पर आप कौन लेकर गए? मैं tv9 के दफ्तर पर एक मॉब को ला लूं, और नहीं नहीं सुनिए, हेमंत साहब के ऑफिस को तोड़ दूं और बोलूं अनकंट्रोल मॉब था, अरे ये क्या बात है?
तो अदालत फैसला करेगी। नहीं, अरे ये, अरे आ, दो अलग चीजें हैं वो।
कानून, अरे कानून तो रहेगा ना मेरे भाई, इसका मतलब देश मॉब से चलेगा। तो फिर आप, आप अल कपून को बना दीजिए प्राइम मिनिस्टर।
ज्ञानवापी में अदालत, अयोध्या में अदालत, बाकी जो मसले हैं मथुरा के वो अदालत,
नहीं नहीं, मेरा, मेरा एक ही बेसिक सवाल है, अगर ये आ, सुनिए, आप ही की जबान में अगर ये मॉब 6 दिसंबर को मस्जिद को नहीं तोड़ता तो कोर्ट का फैसला क्या आता, बताइए मेरे को।
हल्द्वानी में अदालत, ये तो हाइपोथेटिकल बात है।
अरे हाइपोथेटिकल बात नहीं है, बिल्कुल जो हुआ ना, आपने फेट अकम्पली कर दिया मेरे लिए।
आपको नहीं लगता लोगों की आस्था महत्वपूर्ण है देश में?
अरे भाई, आस्था से देश नहीं चलता मेरे दोस्त, संविधान से चलता है। अगर आप आस्था पे चलाएंगे तो फिर आपकी आस्था मेरी आस्था बड़ी कैसी होगी?
आपको नहीं नहीं, संविधान जरूरी है कानून, संविधान जरूरी है कानून के लिए, पर देश तो हमारा, हमारी देश में आस्था तो महत्वपूर्ण है।
नहीं नहीं नहीं, आस्था, आस्था सब है, मगर संविधान पर, पर भरोसा होना चाहिए।
अच्छा बताए, प्राण प्रतिष्ठान क्या था? संविधान था, इस देश की आस्था थी, जहां इस देश के सारे बड़े लोग मौजूद थे।
कौन?
प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में,
अरे भाई, मैं कह रहा हूं कि अगर 49 में जीबी पंत मूर्तियों को रखने की इजाजत नहीं देते और नायर साहब अपना ईमानदारी से काम करते तो 22 जनवरी होता।
उससे पहले भी कई बार कोशिश हुई है, निहंग भी थे वहां अयोध्या में।
क्या? कहां पे?
ऐसा नहीं है कि जो अयोध्या का इतिहास है कि अयोध्या का इतिहास 25, 30, 40 साल निहंग, निहंग।
कौन थे? को, को, ने, कौन थे? कौन थे? नहीं नहीं, कौन थे? फिर से बोलिए। निहंग, निहंग लोग, जो निहंग लोग मूर्ति पूजा करते, अरे क्या बात कर रहे हैं आप?
अरे आप कैसी बात कर रहे हैं, आप कैसी बात कर रहे हैं? किताब पढ़ी है?
निहंग लोग मूर्ति पूजा करते ही नहीं है।
ने, ने, निहंगों का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है अयोध्या में।
अरे निहंग लोग मूर्ति पूजा नहीं करते मेरे भाई। अरे देखिए, देखिए, ऐसा, ऐसा, ऐसा है ना कि हर, हर मजहब में गद्दार लोग होते हैं, तो क्या करेंगे उनको आप?
निहंगों का, निहंगों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है।
आप निहंग बोल देंगे उनको?
आप किसको, आप किसको गद्दार बोल रहे हैं?
बहुत से लोग हैं, अरे बहुत हैं भाई।
नहीं, कौन गद्दार है? मैंने गद्दार शब्द का इस्तेमाल नहीं किया।
देखिए, टीप, टीपू सुल्तान को शहीद करने, मरवाने वाले मुसलमान गद्दारी थे उसमें, सिराजुद्दौला को नुकसान पहुंचाने वाले मीर सादिक, बहुत है, बहुत से आस्तीन के सांप हैं।
चलिए अब आस्तीन के साथ अलग से बात की जाएगी। एक चीज बताइए, आपको ये यूनिफॉर्म सिविल कोड से क्या आपत्ति है?
नहीं भाई, यूनिफॉर्म सिविल कोड में कार्तिकेय को हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में टैक्स रिबेट मिलेगा, मुझे नहीं मिलेगा, ये क्या बात है? मुझे मिलना चाहिए।
अगर महिलाओं के, अगर महिलाओं के अधिकार हो जाएं, बराबर हो जाएं, तो उसमें क्या आपत्ति है?
अच्छा सुन लीजिए, सुन लीजिए, अरे अच्छा कैसे होंगे बताइए, कैसे होंगे? आप विल का पावर निकाल रहे हैं, आप विल का पावर तो नहीं निकालेंगे आप। और विल का पावर बोलते हैं आपको विल, भाई मुसलमानों में मैं विल के पावर में I can not even exceed 1/3।
आप नहीं चाहते कि रिफॉर्म्स हों?
रिफॉर्म आप क्यों रिफॉर्म करेंगे मेरा?
क्यों?
मैंने आप सुनिए, आप क्या कर रहे हैं बताता हूं। मैंने आपसे मुराद जो बीजेपी कर रही है, आप Hindu marriage act, Hindu succession act मुझ पर थोप रहे हैं। भाई आपकी मोरालिटी मुझ पर क्यों थोपेंगे आप? मिसाल के तौर पर उत्तराखंड की मिसाल ले लीजिए आप।
आपको मालूम उ-, उत्तराखंड में आप बोल रहे हैं कि प्रोहिबिशन लिस्ट बना दिए शादी की आप, कि वा-, पिता के तरफ मां के तरफ। आपकी मोरालिटी मुझ पर क्यों थोपेंगे आप? भाई मैं right to choice supreme court ने कह दिया फंडामेंटल राइट है। उत्तराखंड में आपने कह दिया कि प्रोहिबिटेड लिस्ट बना दिया आपने, वो कैसे होगा बताइए। अच्छा, आप उसमें प्रॉपर्टी का डिवीजन डिस्ट्रीब्यूशन पे एक इल्जाम लगाते, नहीं मुसलमान की, आ, बेटी को भाई के बराबर हिस्सा नहीं मिलता। ये, ये क्यों नहीं बोलते कि मुसलमान की बेटी को अपने बाप की जायदाद में भी हिस्सा मिलता, अपने हस्बैंड की जायदाद में भी हिस्सा मिलता उसको? आप ये नहीं बताएंगे, ये नहीं बोलेंगे कि ऐसे 20 इंस्टेंसेस हैं जहां पर मुसलमान बेटी को भाई से बढ़ के मिलता है, ये भी नहीं बोलते। अच्छा, यूनिफॉर्म सिविल कोड की आप बात कर रहे हैं, अरे भाई आप उसमें युत-, उत्तराखंड के लेटेस्ट है नहीं, उ-, उत्तराखंड में आप ट्राइबल को क्यों निकाल दिए?
खत्म कर लीजिए, मैं एक सवाल और है इसमें।
तो यूनिफॉर्म कहां हुआ? आर्टिकल ट्वेंटी, सुनिए, आर्टिकल 25 के तहत एक तो आप, आप निकाल दिए ट्राइबल को, राइट टू इक्वालिटी का वायलेशन है, और फिर आप उसमें कह रहे हैं कि नहीं एक्सेप्शन, कहे का एक्सेप्शन दे रहे हैं आप?
हम्म, हम्म।
तो पूरा मकसद क्या है कि हिंदू मेजॉरिटी कम्युनिटी की जो मोरालिटी है वो मुसलमानों पे डाल दिया जाए। क्यों डालेंगे भाई आप?
नहीं, आ, नहीं, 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 दो चीजें हैं। एक है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का अपना उद्देश्य और एक अपना लक्ष्य है, जैसे कि एक ही मैरिजेबल एज हो, कई सारी चीजें होती जो बाद में स-, सुलझ सकती हैं, कुछ चीजें पहले सुलझाई जा सकती हैं, लेकिन ओवैसी जी ये तो नहीं कि उस चीज को ब्लॉक कर दिया जाए।
नहीं, नहीं, नहीं। अच्छा, एक, एक, एक हेमंत, एक, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, जरा एक मिनट ठहरिए। Prohibition of child marriage act है, पॉक्सो एक्ट है, ये क्या लेके आ रहे फिर आप? ये क्या लेके आ रहे हैं आप बताइए? सेंट्रल एक्ट है ना, prohibition of child marriage. Government का डेटा है बारह, बारह लाख चाइल्ड मैरिजेस हुई लास्ट डेटा, जिसमें से 84% तो हिंदू भाई बहनों की हुई। कानून से, कानून से चाइल्ड मैरिज खत्म होने वाला नहीं है, ये एक सोशल ईवल है, मगर आप तो कानून बना दिए। अच्छा, और एक बात मैं, ए, नहीं, नहीं, सुनिए, सुनिए, आ, आपको रियलिटी बता रहा हूं, मैं खत्म करता हूं।
इसका मतलब है का, इसका नहीं, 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 आप अपनी बात पूरी खत्म करिए, लेकिन इसका ये मतलब है कि हम कानून ना बनाएं, यानी यूसीसी को ठंडे बस्ते में डाल दिया जाए।
अरे कानून, मैं आपको नहीं रोक रहा हूं, मैं आपको, मैं, मैं आपको बोल रहा हूं, कानून बनाए भी तो आपने कौन सा पहाड़ खोद कर क्या निकाला, चूहा भी नहीं निकाला आपने। अच्छा, और एक बात, चाइल्ड मैरिज एक्ट जब होती है वो वॉइडेबल होता है, वॉइड नहीं होती है वो।
नहीं, आपको यूसीसी से आपत्ति है, आपको सीए से भी आपत्ति है, क्यों?
बिल्कुल है। क्यों? अरे मैं, मैं, अरे भाई जमहूरियत है क्या, डिक्टेटर की हुकूमत है यहां पर?
ये तो डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है।
अरे हाँ, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना चाहिए। अब हर आप, आप कल नरेंद्र मोदी बोलेंगे कि कल से को पूरे, अरे अरे बोलने, मोदी का नाम तो लेने दीजिए, आप क्यों डर रहे हैं?
अच्छा, इस पे आपत्ति क्या है? एक मिनट, एक मिनट, नहीं, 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 मोदी का बिल्कुल नाम लीजिए, आप पूरा नाम लीजिए, आप कोई नहीं रोक रहा, पूरा नाम लीजिए, नरेंद्र मोदी बोलिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं।
मैं बोल रहा हूं ना, मुझे होगा, आपको क्या होगा, रुकिए। अच्छा आप, अरे भाई
मैं आपसे ये कह रहा हूं कि दिक्कत क्या है सीएए से।
सीए से दिक्कत यह है कि यह मजहब की बुनियाद पर बनाया गया।
देश के संविधान में आप मजहब की बुनियाद पर कैसे बनाते हैं आप? अब लोग बोलते हैं ये ओवैसी क्यों? अच्छा भाई, आसाम में सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एनआरसी हुआ, आप हेमंत बिस्वा शर्मा एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे उसको।
पर सीए से किसी मुस्लिम की नागरिकता कहाँ जा रही है?
सुनिए, सुनिए, सुन तो लीजिए, नहीं सुन, सुन तो लीजिए आप।
आप बताइए मुझे, कहाँ जा रही है? परसिक्यूटेड हिंदूज को जगह मिल रही है।
ये क-, अच्छा, नहीं, नहीं दिल पे नहीं, मैं, मैं कहीं पे हाथ नहीं रखता हूं, मैं, मैं कहीं पे हाथ नहीं रखता हूं, नहीं मैं, मैं किसी पे हाथ नहीं रखता हूं ना, मैं कोई
अच्छा, एक दिल पे हाथ रख, ओवैसी जी चलिए दिमाग से बताइए, चलिए दिल की बात नहीं तो चलिए, नहीं नहीं एक चीज नहीं नहीं एक चीज बताइए। मैं तो गया, मैं तो अफगानिस्तान भी गया, मैंने देखा, देखिए वहां सिख थे, कम हो गए। पार्टीशन के टाइम पे कितने हिंदू थे पाकिस्तान पे सबको पता है, कम हो गए, सबको पता है।
कहाँ, कहाँ? अच्छा, अच्छा,
तो अगर परसिक्यूटेड है हिंदू, अगर परसिक्यूटेड हिंदूज को अगर देश में जगह मिल जाए तो उसमें दिक्कत क्या है?
आप ये बोलना, अच्छा अब आप पूछ लिए ना।
बस
देखिए, कोई इस, मैं इस बात का मुखालिफ नहीं हूं कि पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, बांग्लादेश से, श्रीलंका से, बर्मा से हिंदू भाई बहन, सिख, क्रिश्चियन आ जाएं। क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस कानून से पहले वो लोग नहीं आते थे इंडिया को? और, और ये कानून क्या कर रहा है कि दिसंबर 2014 के बाद किसी को नहीं देंगे, नहीं आएंगे। अब 14 के बाद अगर हमारे हिंदू भाई पाकिस्तान नहीं देंगे आप, हमारे पास लॉन्ग टर्म वीजा का प्रोविजन है। लॉन्ग टर्म वीजा के बाद उनको सिटीजनशिप देने का इख्तियार है। बीजेपी ये बोल रही कि इससे पहले कोई था ही नहीं प्रोविजन, क्या बात कर रहे?
नहीं तो इस पे आप बहस कीजिए, अमेंडमेंट लाइए, आप बोलिए कि इसे ट्वीक किया जाए।
अच्छा, आप मैं, मुझे, मुझे ए, सुनिए, सुनिए, मेरा, मेरा, मेरा खत्म तो कर लेने दीजिए। अब आप कह रहे हैं कि नागरिकता क्या खतरा है आपको? देखिए, सी डबल ए को अकेला नहीं देख सकते, एनपीआर और एनआरसी के साथ जोड़ना पड़ता उसको आपको।
एनआरसी भी क्या गलत है भाई?
बिल सुन तो लीजिए,
आप देखिए ना, मणिपुर में आपने इतना, आपने मणिपुर पे इतने इंटरव्यूज दिए।
आप मुझे मुकम्मल करने देंगे या अपनी बात करेंगे?
अच्छा चलिए बात कीजिए,
हाँ, एनपीआर एनआरसी आप सेंसस नहीं कराते, आप सेंसस नहीं कराते। एनआरसी जब होगा तो मुझसे कहा जाएगा कि अपने दादा का बर्थ सर्टिफिकेट लाओ, आधार कार्ड, ये उस आधार कार्ड को भी पढ़ा आपने, उसमें लिखा हुआ है कि this is not proof of citizenship. कितने लोगों के पास पासपोर्ट है भारत में? पांच फीसद। मैं बता रहा हूं आपको, यही तो इसकी हम मुखालिफत कर रहे हैं। आप रिलीजन का लफ्ज निकाल दीजिए सी डबल ए में, करिए, कौन रोक रहा है? कौन रोक रहा है इनको? आप रिलीजन की बुनियाद पर कानून बना रहे। अच्छा, और एक हैरत की बात, supreme court monitored NRC Assam में हुआ, क्योंकि हेमंत बिस्व शर्मा की जो दिली ख्वाहिश थी उसमें ज्यादा मुसलमान नहीं आए, बोले मैं नहीं मानता उसको। क्यों नहीं मानते भाई? आप सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड है ना वो तो। तो सी डबल ए को ये रिलीजन की बुनियाद पर बनाया गया, गलत है। आप पाकिस्तान बांग्लादेश से जो हमारे हिंदू परसिक्यूटेड भाई आ रहे, सिख आ रहे, दीजिए, पहले भी कानून था। तीसरी बात यह है कि सी डबल ए को अकेला मत देखिए, एनपीआर एनआरसी से जोड़कर देखिए, तब आपको समझ में आएगा ये।
ठीक, पर आप हर चीज को फिर मुसलमानों के खिलाफ साजिश क्यों बोलते हैं?
हाँ बिल्कुल है, क्यों नहीं हो रही है? बिल्कुल है।
अच्छा, आपको मालूम कि पंडित नेहरू के जमाने में कितने लोगों को बांग्लादेश भिजा दिए थे? माने पाकिस्तान उस वक्त बांग्लादेश नहीं बना था, क्यों बनाए थे? इसी वजह से भिजा दिए थे। ये एक हिस्ट्री है ना, दूध के जले छाछ को भी फूक फूक कर पीते हैं।
चलिए ठीक है, आइए शुद्ध राजनीति की बात की जाए, शुद्ध राजनीति की। ओवैसी साहब, आप खड़े कहाँ हैं, किसके साथ हैं?
किसके साथ खड़े हैं?
आपने एक बीच में बोला था ना, ना महबूब ना महबूबा,
नहीं नहीं, देखिए हम जहां खड़े,
ना आपने बोला ना मोहब्बत की दुकान के पास, ना
नहीं नहीं, देखिए आप, आप दूसरा बोल दीजिए।
दूसरा शब्द आप बोलेंगे नहीं मैं तो बोल दूंगा, मुझे क्या है।
अरे आप बोलेंगे ना आप, नहीं नहीं
नहीं, आपने बोला महबूबा के पास नहीं जाऊंगा, महबूब से दूर रहूंगा, ये दुकान भी ठीक नहीं है।
नहीं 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 नहीं, हम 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 जहां खड़े हैं अच्छी जगह खड़े हैं, जमीन हमारी मजबूत है। अब जो लोग जहां खड़े हैं, जो दुकानें खोल रहे हैं, वो बता दें क्या करेंगे। एक सौ पचासी लोकसभा सीट में से आप सिर्फ सोलह जीतते हैं। अब हिमाचल में आपकी सरकार जाने पे आ गई। अब हिमाचल में सरकार, अभी अभी latest news, हिमाचल में सरकार जा रही है आपकी। तो आप, आप जमीन अपनी खो रहे हैं और आपको सिर्फ फिक्र क्या है, मुस्लिम वोट, मुस्लिम वोट, मुस्लिम वोट। और मुसलमानों को लगता है कि भाई वो बहुत बड़ा भौचाल हो जाए, कुछ नहीं होगा। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि भाई आप अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप को बनाइए और आगे लेकर चलिए। ये, ये पैगाम दिया जाता है मुसलमानों को, अभी भी दिया जाता है, पहले, पहले भी देते थे कि बस हमारे गले में एक सांप डाल दिए, बस नाचते रहो सेकुलरिज्म का नाम लेकर। कहाँ सेकुलरिज्म है? जो संविधान का सेकुलरिज्म मैं उसको मानता हूं, मानता रहूंगा। ये पॉलिटिकल सेकुलरिज्म काय का सेकुलरिज्म है? अशोक राव चौहान जो मुझे गाली देते थे अब बीजेपी में चले गए। बताइए कौन कौन चले जा रहा है बीजेपी में? कौन सा सेकुलरिज्म है बताइए? अजीत पवार बीजेपी में चले गए, अभी बहुत से लोग जाने वाले हैं सोना में।
लेकिन आप पे भी आरोप लगता है कि आप भी सेक्युलरिज्म के हाथ मजबूत नहीं करते, आप वहां वहां टिकट दे देते हैं जहां the so called जो कहते हैं कि बीजेपी के खिलाफ पार्टियां वो चुनाव हार जाती हैं।
नहीं, मैं कार्तिकेय साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आप अपने टीवी नाइन के जिम्मेदारों से बात करके एक दिन डिबेट लगा लीजिए कि असदुद्दीन ओवैसी के लड़ने से किसको फायदा हुआ। दस मिनट भी नहीं लगेंगे, पूरे उठ के चले जाएंगे यहां से। इंपेरिकल डेटा रख के बात करेंगे। लोकसभा की तीन सीट में लड़ता हूं और मोदी तीन सौ छह जीत जाते हैं मेरी वजह से, और जो चार चार सौ लड़ते और पचास पे आ जाते वो दूध के धुले हुए हैं। मेरा नाम असदुद्दीन है इसलिए मुझे गाली दी जाती है। और जो, जो लड़ते हैं यूपी में चार सौ सीट जीतते हैं दो और एक, उनको कुछ नहीं बोलते आप। मैंने आपसे मुराद दू, जो दूसरे लोग जो हमको गाली देते,
नहीं, पर, पर किशनगंज का दर्द भी तो समझिए।
क्या दर्द?
किशनगंज वही सीट अनाउंस कर दी आपने, किशनगंज का दर्द तो समझिए।
हाँ नहीं कि, अरे मैं पिछले बार भी किशनगंज लड़ा था, तीन लाख वोट मिले हमको।
एक ही सीट कांग्रेस जीती या गठबंधन जीता किशनगंज, हमारे हम बीजेपी नहीं जीती वहां पर।
पर पहला टिकट आपने किशनगंज ही अनाउंस कर दिया,
नहीं नहीं भाई, हम लड़े हैं वहां पर। अच्छा, मैं और एक बात सुनिए, मेरे बिहार के चुनाव में मेरे पांच एमएलए जीते।
दर्द तो हुआ होगा कांग्रेस को।
सीमांचल की जनता को सलाम, सबसे बैकवर्ड एरिया भारत का, उन्होंने मेरे पांच विधायक को जिताया, चार विधायक को आप खरीद लिए। और महाराष्ट्र में आपसे कांड होता है तो आप आसमान सर पे उठा लिए। जब आप गुनाह करते हैं तो वो गुनाह नहीं है। अब नीतीश कुमार तो पलटी मास्टर हैं, कुलाटी मार दिए। अब तेजस्वी को मालूम हो रहा है कि क्या होता है पावर लूज करने का मतलब।
लोग कहते हैं कि ओवैसी साहब दिखते हैं बीजेपी से लड़ते हुए, लेकिन वो लड़ कांग्रेस से रहे हैं।
हाँ, किससे लड़ते हैं?
दिख तो रहे हैं बीजेपी से लड़ते हुए, लेकिन लड़ कांग्रेस से रहे हैं।
हाँ हाँ, इसीलिए इसीलिए टोल गेट के पास मेरी मुझ पर छह गोलियां चलाई गई थी। मैं बोला था किसी को चला दो बेटा गोली। हाँ, क्या बात कर रहे हैं?
मैं नहीं कह रहा, राहुल गांधी कहते हैं आपकी यारी बीजेपी से है।
अरे भाई, किसी अरे गाड़ी पर गोलियां चली मेरे, एक नहीं छह गोलियां, कितने चार पांच गोलियां चली। मेरे घर पर हमला हो जाता है। ये सब मैं करा रहा हूं क्या सेटिंग बोल के? भाई मे, मेरे घर में भी फैमिली है।
इसका
मैं,
पर इसका बीजेपी से क्या लेना देना?
मैं बता रहा हूं ना आपको, अब बहुत लेना देना है उससे, बहुत कुछ लेना देना है।
अरे आप बैठ के ऐसी बात कर देते हो वैसे साहब।
आपको नहीं दिख रहा तो मैं क्या करूं?
इसमें सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आप पे आरोप लग रहा है कि आप मोदी के खिलाफ लड़ते दिखते हैं, पर लड़ाई आपकी कांग्रेस से है।
अरे मैं बता नहीं, मैं बता रहा हूं ना। नहीं, लड़ाई देखिए, लड़ाई तो सबसे है।
अच्छा, राहुल गांधी भी कहते हैं, आप फिर बोले कि आप, मैं बता रहा हूं ये राहुल गांधी भी कहते हैं।
अच्छा, आप जब ये पार्लियामेंट में डिबेट हुई थी बाईस जनवरी के बारे में, आपको चाहिए था कि अपोजिशन लीडरों की स्पीचेस को दिखाते आप? ऐसा लग रहा, मैंने अपनी स्पीच में कहा, वो नहीं दिखाया आपने, वो नहीं बोला।
ये आपकी स्पीच तो बहुत चली, वायरल है हमारा हम, अरे
नहीं नहीं नहीं, अरे मेरी मैं, क्या हुआ, जो अपोजिशन के जो लोग स्पीच दे रहे थे ना निगल सक रहे थे ना कुछ बोल सक रहे थे। तो हमारे मुसलमानों में क्या होता, जब काजी साहब और दो गवाह दुल्हन से जाकर पूछते कि आपकी रजामंदी है इस लड़के से शादी करने के लिए, तो बाज़ वक्त दुल्हन शर्मा कर खामोश हो जाती है, तो उसकी खामोशी को रजामंदी के तौर पर लिया जाता है।
अच्छा चलिए छोड़िए,
तो ऐसा ही लग रहा था लोकसभा में कि ऐसा खामोश बैठे हैं पूरे।
अच्छा चलिए छोड़िए, आप बताइए राहुल गांधी कैसे लीडर हैं?
हाँ, मैं कांग्रेस से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है।
राहुल गांधी कैसे लीडर हैं? अरे भाई कांग्रेस के नेता होना जरूरी नहीं है। मैं पूछ सकता हूं कि आपसे कि भाई बराक ओबामा कैसे लीडर थे?
अरे मैं क्यों बोलूं भाई? अरे नहीं, आप आप पूछिए कि आप कैसे एंकर हैं, बोलूंगा मैं कुछ।
<laughs> नहीं नहीं, वो तो आप कभी भी बोल सकते हैं, आपको तो 20 साल से जानता हूं।
अरे मुझे मुझे ज्यादा मालूम नहीं, मुझे नहीं मालूम भाई, मुझे नहीं मालूम।
मैं मैं पूछ रहा हूं आपसे कि राहुल गांधी कैसे नेता हैं?
मैं मैं ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हूं, बड़े लोगों में क्यों ले जाके मिला रहे मुझे? वो वो जाने वाले भाई, आप ऊपर हैं, हम नीचे हैं, जमीन पर हैं, मेरे को नहीं मालूम उनके बारे में।
अच्छा चलिए, ये तो बिल्कुल मोदी जी वाली बात कर दी आपने, नामदार और कामदार।
नहीं, मैं ये सब नहीं कह रहा हूं ना, मैं, मैं नहीं जानता भाई, बड़े लोग हैं, आप क्यों ले जाके मिला रहे मुझे?
अच्छा एक चीज बताइए, अरविंद केजरीवाल आपको बीजेपी का छोटा रिचार्ज बोलते हैं,
हाँ बिल्कुल है,
छोटा रिचार्ज।
अब आप बोल रहे हैं तो मानता हूं मैं।
अरे मेरे कहने से क्या होता है, वो तो केजरीवाल कह रहे हैं, वो कह रहे हैं आपको,
नहीं नहीं नहीं, अरे भाई वो वो क्या कर रहे हैं वो
और आप भी कहते हैं केजरीवाल को छोटा रिचार्ज।
नहीं, वो उनके एजेंडे में 370 का मामला आया, ये सपोर्ट किए। उनका जो एजेंडा है वो सॉफ्ट हिंदुत्व नहीं है, एक्चुअल हिंदुत्व फॉलो कर रहे हैं केजरीवाल। ढकी छुपी बात कहाँ है, ये सब जानते हैं।
लोकसभा चुनाव ज्यादा दूर नहीं है, आप किसी से गठबंधन करना चाहेंगे?
नहीं, हम तो बिल्कुल करना चाहेंगे, अगर कोई होगा बातचीत, बातचीत चल रही है, होगा तो अच्छा है, नहीं तो
नहीं, किससे कहेंगे?
लड़ेंगे।
क्योंकि मैंने आपसे पूछा था ना पहले कि महबूब के पास भी नहीं जाएंगे, महबूबा के पास भी नहीं जाएंगे, दुकानदार के पास भी नहीं जाएंगे, फिर आपने वो चौकीदारी वाली बात भी कह दी, तो जाएंगे किसके पास आप?
अरे जनता के पास जाएंगे, जनता के आवाम के पास जाएंगे, अपनी बात रखेंगे और रखते आए रखेंगे। ऐसा
चलिए, अगर इंडिया आपको न्योता देता है, इंडिया गठबंधन आपको बुलावा देता है, बुलाता है आदर से, सत्कार के साथ, जाएंगे?
हाँ, हाइपोथेटिकल सवाल का जवाब प्रेजेंट में कैसे दे सकता हूं मैं? मेरे को तो नहीं मालूम, वो तो खुला कह चुके हैं कि हमको इनसे मतलब नहीं है। माने पेड़, माने बकेट बकेट भर भर के गाली देते हमको रोज, तो अब बुलाएंगे तो नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम।
नहीं, अगर बुला लिया तो दिल पसीजेगा आपका, दिल पसीजेगा आपका।
हाँ नहीं, आप ऐसा बोल रहे हैं कि जवानी में कोई दो लोग मोहब्बत करते कि एक बरसों के बाद कोई वो मिल गई तो बोले तुम बुलाओ तो मैं आ जाऊंगा, ये तो बात नहीं है ना, ये तो पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं आप, तो ऐसा तो कुछ नहीं है।
अच्छा, फिर एक आपकी जैसे कि हर हर एक नेता की एक कोशिश होती है कि मेरा अल्टीमेट एम है, आपका अल्टीमेट एम क्या है? बीजेपी को पावर से बाहर रखना या कांग्रेस को सत्ता से दूर रखना?
देखिए, भारत की जमहूरियत उसी वक्त कामयाब होगी जब हर समुदाय को उसका हिस्सा मिलेगा। पॉलिटिक्स में, सोशल लाइफ में। ये हमारे जो बुजुर्ग थे आज़ादी की लड़ाई लड़ाई, उनका ख्वाब था, उस ख्वाब को पूरा करना है कि सबको हिस्सा मिले, बराबरी का हिस्सा मिले। तो वही उसी ख्वाब के पीछे हम दौड़ रहे हैं कि भाई हमको हिस्सा मिलना चाहिए। अगर हिस्सा नहीं मिलेगा तो फिर जमहूरियत, कामयाब जमहूरियत कैसे रहेगी? कामयाब जमहूरियत नहीं रहेगी, लोकतंत्र कामयाब नहीं रहेगा।
आपके पास कोई प्लान है मोदी को हराने का? कोई बिग पिक्चर जिसे कहते हैं, बड़ी स्कीम, कोई एक अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि ऐसा लग नहीं रहा है कुछ ऐसा होगा। आपके पास है कुछ?
नहीं, अब जो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते उनसे सवाल करिए आप। नहीं नहीं, मुझसे सवाल मत करिए ये।
नहीं, वो तो
नहीं, हम अने हम नहीं चाहेंगे कि तीसरी मर्तबा भारत इस अजीम मुल्क के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी दोबारा तीसरी मर्तबा बने।
आप नहीं बनना चाहते?
मगर जिनको प्रधानमंत्री बनना है, जो प्रधानमंत्री बनने का ख्वाब देख रहे हैं, उनको वो लोग क्या कर रहे हैं उनसे पूछिए, उनसे पूछिए कि आपके पास क्या ब्लूप्रिंट है।
पर आप ख्वाब नहीं देखते मूवर एंड शेकर का, प्रधानमंत्री बनने का? हर पॉलिटिशियन बनना चाहता है, टॉप पोस्ट पे जाना चाहता है।
कौन? नहीं, मेरा नहीं है, मेरा नहीं है, मेरा बिल्कुल नहीं है।
आपका नहीं है?
मैं जहाँ हूँ खुश हूँ, मैं जो काम कर रहा हूँ मेरी लड़ाई वही है। मेरा वो देखिए, ये ये सब बड़े बड़े लोगों के ख्वाब होते हैं, मेरा ख्वाब नहीं है वो।
आपका ख्वाब क्या है? चलिए वो बताइए।
ब-, बता दिया आपको, और क्या बोलूँगा मैं।
यही ख्वाब है।
हाँ, ख्वाब यही है, ख्वाब नहीं कोशिश है। ख्वाब ऊंचे देखना चाहिए, उसको पूरा करने के लिए मेहनत करनी चाहिए, मगर ये ख्वाब नहीं है कि दिल्ली के गलियारों में आकर बैठना, वो मेरा ख्वाब नहीं है।
आपकी पार्टी इन लोकसभा चुनावों में कितने उम्मीदवार उतारेगी, कितने कैंडिडेट्स देगी, क्या सोचा है आपने?
नहीं, कम से कम पार्टी में अभी डिस्कशन चल रहा है, बहुत से जगहों से, यूपी से, बिहार से, महाराष्ट्र से, मध्य प्रदेश से, कर्नाटका से लोग बोल रहे हैं, मगर इस वक्त पर यहाँ पर बैठकर टीवी पर बोलना गलत होगा वो।
आपने पिछली बार गठबंधन करने की भी कोशिश की थी, जैसे सपा से बातचीत भी चली थी, आप लखनऊ आए थे, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी शायद, अगर मुझे याद है, आपने एड्रेस किया था।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा वो बातचीत तो बहुत चली यूपी में, मगर कुछ हुआ नहीं। वो
कोई छोटी पार्टियों से गठबंधन देश भर में, थोड़ा कुछ तो बताइए, कहाँ होगा?
होगा, बिल्कुल होगा, कुछ ना कुछ होगा,
महाराष्ट्र में करेंगे गठबंधन?
देखेंगे क्या। अभी तो अरे भाई टीवी सब चीज बोल दिए तो फिर कैसा।
नहीं नहीं, अखिलेश से करेंगे?
हाँ, अरे वो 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 उनको मालूम, वो तो उधर बैठ गए जाकर, अपना क्या करेंगे, किससे भी नहीं करेंगे वो।
अखिलेश से नहीं, पर पिछली बात बात तो बन ही गई थी, ऐसा लग रहा था,
नहीं नहीं, ऐसा, ऐसा नहीं है, सब रूमर्स थे, ऐसा कुछ नहीं था।
तो कोशिश तो आपने पूरी की,
नहीं, अब देखिए, अब ये बहुत सी बातें हैं जो अवामी पब्लिक के लिए नहीं बोलना चाहिए किसी पॉलिटिशियन को।
लेकिन फिर भी थोड़ा सा तो बताइए कि आप कहाँ कहाँ कोशिश करेंगे गठबंधन की।
अब मैं बता दी ना, इतने स्टेट्स बताया, देखें क्या होता अभी।
नहीं, ठीक ठीक बताइए। एक आपने महाराष्ट्र बोला, दूसरा?
अब कोशिश, प्रपोजल, बात, पार्टी, पार्टी में बातचीत चल रही है, देखेंगे आगे क्या होता।
अच्छा, एक एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। भाई साहब, एक आप टूर पर थे अमेरिका, एक टूर पे थे ना अमेरिका, एक बच्चे ने आपसे बड़ा सवाल पूछा था, मैं इसी मन से उस सवाल को दोहराना चाहता हूँ।
आप बच्चे हो गए छोटे आप।
नहीं, बच्चे नहीं, बात बड़ी थी, और बच्चों के मुंह और बच्चों की बात भगवान की बात भी कही जाती है,
हम्म,
और आपने उसका बहुत शानदार जवाब दिया था।
तो वही जवाब सुन लीजिए ना आप लोग, क्या मैं क्या बोलूंगा,
हाँ, नहीं, पूरी बात सुनाइए। नहीं नहीं, आप पूरी बात बताइए, आप पूरी बात बताइए।
क्या सवाल था वो,
अरे आपको याद होगा,
क्या है वो?
उन्होंने, उस बच्चे ने आपसे सवाल पूछा था कि असदुद्दीन ओवैसी पाकिस्तान के मुसलमानों को अपना भाई मानते हैं या नहीं।
ये सवाल था।
अब ये देखिए, ऐसा है ना कि ये 47 में आज़ादी मिली, 200 साल की ग़ुलामी से आज़ादी मिली, और 2024 में आप मुझसे पूछ रहे हैं, तो, <laughs> तो हमने जिन्ना के टू नेशन थियोरी को रिजेक्ट किया, तो ये सवाल पूछा ही नहीं जाना चाहिए था एक मुसलमान से, क्योंकि हमने टू नेशन थियोरी को रिजेक्ट किया और इस, इस सरजमीन को हमने अपना वतन माना और वतन मानते रहेंगे, तो ये बात गलत है। हाँ, ताल्लुकात हर पड़ोसी से अच्छे होने चाहिए, मगर इसका जो इन्वर्टेड कॉमर्स में आप जिस तरफ लेकर जा रहे हैं, मैं आपको बता,
नहीं, मैं तो राष्ट्रवाद की, आपका जवाब राष्ट्रवादी जवाब था।
अच्छा thank you sir, thank you, आपने, आपने मुझे सर बताया।
नहीं नहीं, आपको मुझे सर कहने की जरूरत नहीं, सुना इसलिए पूछा और बोला।
नहीं नहीं, राष्ट्र भाई देखिए ये सच्चाई है।
नहीं, आप ही ने बोला था ना,
नहीं नहीं, हम, हम हमारे बुजुर्गों ने पाकिस्तान,
आप ही ने कहा था जब कसाब जैसे बोला था ना, भेज आतंकियों को भेजना बंद करेगा, आपने बोला था, तो उसको दोहराने में क्या दिक्कत है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम्म, हम्म, नहीं बोल दिया, क्या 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 बातें याद नहीं आती, कितने बातें बोलेंगे आप।
अरे पूरा देश सुन रहा है भारतवर्ष से।
अरे नहीं, बो, हम बोल दिए, हम तो बोले हैं भाई। उस लड़के ने पूछा था, हमने कहा कि भाई साहब अभी आप बात कर रहे हैं, ये आज देख लीजिए क्या हो रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया इस सेशन में आपका।
Thank you.
जोरदार तालियां हो जाए। ओवैसी साहब, मैं चाहूंगी आप कुछ क्षणों के लिए हमारे साथ रहें। हमारे मैनेजिंग एडिटर परितोष चतुर्वेदी आपका सम्मान करेंगे शॉल देकर।